हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel exam drishti में, जो दे आपको सफलता की एक नई दृष्टि। दोस्तों, आज का सेशन बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि हम करने वाले हैं most important current affairs one liner form में, जो कि आपकी आगामी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यदि चाहिए है आपको इसकी पीडीएफ तो पीडीएफ के लिए ज्वाइन करिए हमारा टेलीग्राम चैनल, जिसकी लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन में। तो सेशन को शुरू करने से पहले ये हमारा uppcs 2023 prelim को टारगेट करता हुआ बैच है दिशा, जो कि सिर्फ और सिर्फ 999 में उपलब्ध है हमारे एप्लीकेशन पर, सो आप एनरोल कर सकते हैं। चलते हैं अपने सेशन की तरफ। हमारा पहला फैक्ट क्या है? दिसंबर 2022 में किस राज्य की प्रसिद्ध तंदूर रेड ग्राम या तुअर दाल को प्रतिष्ठित भौगोलिक संकेत, जिसे डी जी आई टैग कहते हैं, प्रदान किया गया? तो किसको किया गया? वह राज्य है तेलंगाना। तेलंगाना की तुअर दाल है। नेक्स्ट फैक्ट हमारा है, कोलंबिया के बगोटा में आयोजित 19वें अंतरराष्ट्रीय जूनियर साइंस ओलंपियाड 2022 में 6 स्वर्ण पदक जीतकर, कितना? 6 स्वर्ण पदक जीतकर जीतकर कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो कौन सा देश रहा है? यह हमारा प्यारा भारत रहा है दोस्तों। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? दिसंबर 2022 में दिल्ली में स्थित किस परिसर को तंबाकू मुक्त क्षेत्र घोषित किया गया है? तो वह कौन सा क्षेत्र है? तो एम्स परिसर। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? 18 दिसंबर 2022 को मनाए गए अल्पसंख्यक अधिकार दिवस, कौन सा दिवस है? अल्पसंख्यक अधिकार दिवस की इस वर्ष की थीम क्या रही है? दोस्तों, जब भी ये थीम वाला क्वेश्चन होता है ना, यह बहुत ही मोस्ट होता है। ये ऐसे क्वेश्चन जनरली पूछ ही लेता है एग्जामिनर। तो क्या है theme? All in for minority rights, all in for minority rights. Next fact क्या है हमारा? 8 से 10 दिसंबर 2022 के बीच बंगाल की खाड़ी में आए समुद्री तूफान, इसका नाम क्या है? मंडोस का नामकरण किस देश द्वारा किया गया है? तो किस देश द्वारा मंडोस का नामकरण किया गया है? तो वह देश है यूएई, यानी संयुक्त अरब अमीरात। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? 29 नवंबर से 1 दिसंबर 2022 तक नई दिल्ली में आयोजित सातवें वैश्विक तकनीकी सम्मेलन 2022 का केंद्रीय विषय था, क्या था विषय? विषय था प्रौद्योगिकी की भू राजनीति। क्या था? प्रौद्योगिकी की भू राजनीति। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? भारतीय सेना के किस कोर ने भारतीय सेना के किस कोर ने नवंबर 2022 में राजस्थान के रेगिस्तान में सुदर्शन प्रहार, नाम याद रखिएगा, सुदर्शन प्रहार नामक युद्ध अभ्यास किया? तो किसने किया? कोर का नाम है सुदर्शन चक्र कोर। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? नेक्स्ट फैक्ट है, दिल्ली एमसीडी के लिए हाल ही में हुए चुनाव के बाद 7 दिसंबर 2022 को राष्ट्रीय राजधानी का पहला ट्रांसजेंडर पार्षद, याद रखिएगा राष्ट्रीय राजधानी से रिलेटेड है क्वेश्चन, तो राष्ट्रीय राजधानी का पहला ट्रांसजेंडर पार्षद घोषित किया गया। किनको किया गया? तो यह है बॉबी किन्नर। कौन है? बॉबी किन्नर, जो सुल्तानपुरी ए वार्ड से एईपी के पार्षद हैं। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? भारत द्वारा 1 दिसंबर 2022 को जी ट्वेंटी की, किसकी? जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण करने के उपलक्ष्य में देश में कुल कितने राष्ट्रीय स्मारकों को प्रकाशित किया गया? तो कितने राष्ट्रीय स्मारकों को प्रकाशित किया गया? तो ये है सौ। संख्या कितनी है? सौ स्मारक। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? भारत में वर्ष 2023 में प्रस्तावित जी ट्वेंटी, दो हज़ार तीस में, तेईस में प्रस्तावित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में जी ट्वेंटी के अध्यक्ष के रूप में भारत ने 20 सदस्य देशों के अलावा किन देशों को आमंत्रित किया है? तो किन देशों को आमंत्रण किया है? ये लिस्ट है बांग्लादेश, मिस्र, Mauritius, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain और यूएई को आमंत्रित किया है जी ट्वेंटी के सदस्यों के अलावा। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? नेक्स्ट फैक्ट है, हाल ही में जारी ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग में, नाम याद रखिए, ग्लोबल एविएशन सेफ्टी रैंकिंग में भारत की रैंक है, कितनी रैंक है ग्लोबल सेफ्टी रैंक में, एविएशन सेफ्टी रैंकिंग में? अड़तालीसवीं। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? 4 दिसंबर 2022 को नौसेना की स्थापना की इक्यावनवीं वर्षगांठ कहाँ पर मनाई गई? कहाँ मनाई गई? याद रखिएगा, यह विशाखापत्तनम में मनाई गई नौसेना की इक्यावनवीं वर्षगांठ। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? देश का वह पहला राज्य, देश के पहले राज्य की बात हो रही है तो याद रखिएगा, जिसने हाल ही में अलग दिव्यांग विभाग स्थापित करने की घोषणा की है। तो किसने की है अलग दिव्यांग विभाग स्थापित करने की घोषणा? तो वह राज्य है महाराष्ट्र। क्या है? महाराष्ट्र। नेक्स्ट फैक्ट क्या है? इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2022 का आयोजन जनवरी 2023 में कहाँ हुआ? तो कहाँ हुआ?
फेस्टिवल का नाम क्या है? इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल 2022। तो इसका आयोजन हुआ भोपाल मध्य प्रदेश में। कहाँ हुआ है? भोपाल मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? दिसंबर 2022 में किस उच्च न्यायालय ने मंदिरों के भीतर मोबाइल फोन के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? तो किस न्यायालय ने की है? यह की है मद्रास उच्च न्यायालय ने। कहा मंदिरों के भीतर मोबाइल फोन के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है मद्रास उच्च न्यायालय ने। नेक्स्ट फैक्ट है हमारा, दिसंबर 2022 में प्रस्तुत ऑक्सफेम इंडिया द्वारा, किसके द्वारा? ऑक्सफेम इंडिया द्वारा प्रस्तुत report India in inequality report 2022 digital device में सर्वाधिक इंटरनेट पहुंच वाला राज्य, पहुंचने वाला राज्य कौन सा है? तो वह कौन सा राज्य है? वह है महाराष्ट्र। कौन सा राज्य है? महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन है दिसंबर 2022 में अंतरराष्ट्रीय नृत्यांगना एवं एशिया की पहली मूक बाधिर नर्स, अंतरराष्ट्रीय नृत्यांगना एवं एशिया की पहली मूक नर्स बुलबुल पंजारे किस शहर की स्वच्छता ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त की गई हैं? तो किस शहर की की, की गई हैं ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त? तो यह है इंदौर, जो कि मध्य प्रदेश का एक शहर है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? नेक्स्ट फैक्ट है 1971 में भारत पाकिस्तान युद्ध के दौरान भारतीय नौसेना द्वारा शुरू किए गए ऑपरेशन टाइटेन टाइडेंट, ऑपरेशन का नाम याद रखिएगा, ऑपरेशन टाइडेंट की उपलब्धियों को मनाने के लिए पूरे देश मनाने के लिए पूरे भारत में नौसेना दिवस 2022 कब मनाया गया? तो यह कब मनाया गया? यह मनाया गया 4 दिसंबर को। कब? 4 दिसंबर को मनाया गया। हाल ही में राष्ट्रीय जैव विविधता आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो किसे नियुक्त किया गया राष्ट्रीय जैव विविधता आयोग के अध्यक्ष के रूप में? तो ये किया गया सी अल अचलेंद्र रेड्डी को। किसे? सी अचलेंद्र रेड्डी को। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? मध्य प्रदेश के जननायक टंट्या भील की प्रतिमा का अनावरण मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहाँ किया? तो किनका किया गया है? जननायक टंट्या भील की प्रतिमा का अनावरण किया गया है। कहाँ किया गया है? भंवर कुआं इंदौर में। कहाँ? भंवर कुआं इंदौर मध्य प्रदेश में किया गया है। नेक्स्ट फैक्ट है हमारा, 5 दिसंबर 2022 को भारत का किस देश के साथ प्रवासन एवं गतिशीलता समझौते पर हस्ताक्षर हुआ? तो किस देश का हुआ? यह हुआ है जर्मनी का। किसका हुआ है? जर्मनी का। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा?
दिसंबर 2022 में किस संस्थान के शोधकर्ताओं द्वारा समुद्र की लहरों से, किसके? समुद्र की लहरों से बिजली बनाने की तकनीक, समुद्र की लहरों से बिजली बनाने की तकनीक ocean wave energy converter Sindhuja one विकसित किया गया। तो यह किसके द्वारा किया गया? यह किया गया आईआईटी मद्रास के द्वारा। किसके द्वारा? आईआईटी मद्रास के द्वारा। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? हैदराबाद हैदराबाद स्थित वह संस्थान जिसने हाल ही में भारत के पहले मछली के टीके के व्यावसायिक विकास के लिए केंद्रीय मत्स्य शिक्षा संस्थान के साथ समझौता किया है। तो किसने किया है? यह किया है इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स लिमिटेड। क्या है? Indian immuno Immunologicals limited. Next fact क्या है हमारा? हाल ही में हिमाचल प्रदेश सरकार ने किसानों को सिंचाई सुविधा प्रदान कराने के लिए, किसको? किसानों को सिंचाई सुविधा प्रदान कराने के लिए किस नाम से एक नई योजना की शुरुआत की है? तो किस नाम से की है? यह की है हिमकैंड। हिमकैंड। नेक्स्ट फैक्ट क्या है? नवंबर 2022 में कहां पर सतत पर्वतीय विकास पर्वतीय विकास शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया? दसवां आयोजन किया गया। तो कहाँ किया गया? लेह लद्दाख में। कहाँ? लेह लद्दाख में। नेक्स्ट फैक्ट क्या है? हैदराबाद की बायोटेक्नोलॉजी कंपनी भारत बायोटेक ने 28 नवंबर 2022 को किस किस नाम से दुनिया की पहली nasal Covid 19 vaccine launch की? तो यह क्या है? इनोकोवैक। इनोकोवैक। नेक्स्ट फैक्ट है, मध्य प्रदेश का वह शहर जिसने सोलर प्लांट के लिए भारत के पहले रिटेल म्यूनिसिपल ग्रीन बॉन्ड जारी करने की योजना बनाई है, तो उस शहर का नाम क्या है? तो वह है इंदौर। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? विश्व सिनेमा के इतिहास में पहला विज्ञान संस्कृत वृत्त चित्र जिसमें भारत के सफल मंगलयान मिशन का चित्रण किया गया है तथा जिसे गोवा के तिरपनवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह के पैनोरमा खंड में प्रदर्शित किया गया है, उसका नाम क्या है? यन, यनम। यनम नाम का है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? दिसंबर 2022 में उत्तराखंड सरकार ने किस प्रसिद्ध गीतकार को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो किसे किया है उत्तराखंड सरकार ने अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त? तो प्रसून जोशी को किया है। किन्हें? प्रसून जोशी को। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? दिसंबर 2022 में किस उच्च न्यायालय द्वारा 33 माह के गर्भ को चिकित्सकीय रूप से समाप्त करने की अनुमति दी गई है? तो किस उच्च न्यायालय के द्वारा दी गई है? यह दी गई है दिल्ली उच्च न्यायालय के द्वारा। किसके द्वारा? दिल्ली उच्च न्यायालय के द्वारा। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? नवंबर 2022 में ई टिकटिंग प्रणाली को लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन है? ई टिकटिंग प्रणाली को कौन सा राज्य है? तो वह है हरियाणा। हरियाणा ने ई टिकटिंग प्रणाली को लागू करने वाला पहला राज्य बन गया है। नेक्स्ट, नवंबर 2022 में केंद्र सरकार द्वारा अरावली वन क्षेत्र के विस्तार के लिए हरियाणा के कितने जिलों का चयन किया है? तो कितने जिलों का चयन किया है और किसके लिए किया है? अरावली वन क्षेत्र के विस्तार के लिए। तो ये जिलों की संख्या कितनी है? पांच। उन जिलों में कौन-कौन से जिले शामिल हैं? तो पहला है गुरुग्राम, नूंह, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, चरखी दादरी। ये पांच जिले हैं, इन्हें याद रखना। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? नवंबर 2022 में हिमाचल में पाए जाने वाले किस जीव को भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण ने food animal, most important question है, याद रखना, फूड एनिमल का दर्जा प्रदान किया है। तो किसे किया है? हिमालयी याक को। किसे किया गया है? हिमालयी याक को। ये आप देख पा रहे हैं, ये है हिमालयी याक। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? ये हमारा कोर्स है, आप एनरोल कर सकते हैं। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? अगस्त 2021 के बाद दूसरी बार कब भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की मासिक आधार पर अध्यक्षता ग्रहण की? तो कब की? दिसंबर 2022 में। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? नवंबर 2022 में किसे केंद्रीय जल आयोग का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया? किसे किया गया केंद्रीय जल आयोग का अध्यक्ष नियुक्त? तो जे चंद्रशेखर अय्यर को। किन्हें किया गया है? जे चंद्रशेखर अय्यर को। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? 29 नवंबर 2022 में कहां पर भारत के पहले अंतरराष्ट्रीय बौद्ध विश्वविद्यालय धम्मदीपा का शिलान्यास किया गया है? याद रखना धम्मदीपा। तो यह किया गया है त्रिपुरा के सबरूम में नवंबर 2022 को। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? राज्य के सभी जिलों में फाइव जी नेटवर्क सेवा प्राप्त करने वाला देश का पहला राज्य बना है। तो यह कौन बना है? गुजरात। ये राज्य के पांच सभी जिलों में फाइव जी नेटवर्क सेवा प्राप्त कराने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? दिसंबर 2022 में किस बॉलीवुड बॉलीवुड अभिनेत्री को PETA India person of the year 2022 घोषित किया गया है? तो किन्हें किया गया है? ये सोनाक्षी सिन्हा को किया गया है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा?
हाँ, भारत की पहली डिजिटल रूप से साक्षर पंचायत, पहली डिजिटल रूप से साक्षर पंचायत की बात की जा रही है। साक्षर पंचायत किस राज्य में स्थित है? तो कहाँ है? यह है केरल पल्लम पारा में। कहाँ? केरल पल्लम पारा में है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? हाल ही में किस राज्य में देश की पहली एकीकृत रॉकेट सुविधा स्थापित किए जाने की घोषणा की गई है? तो किस राज्य में की गई है? तो वह है तेलंगाना। तेलंगाना में की गई है। नेक्स्ट फैक्ट है, भारतीय वायुसेना में किस नाम से पहले स्वदेशी विकसित हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर को शामिल किया गया है? तो किसे किया गया है? वह है प्रचंड। क्या है नाम? प्रचंड नाम का है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? अक्टूबर 2022 में किस बॉलीवुड अभिनेता को भारत निर्वाचन आयोग ने, याद रखना अक्टूबर माह की बात है, अक्टूबर 2022 में किस बॉलीवुड अभिनेता को भारत निर्वाचन आयोग ने अपना राष्ट्रीय आइकन घोषित किया है? तो किन्हें किया किया है राष्ट्रीय आइकन घोषित? तो यह किया है पंकज त्रिपाठी को। किन्हें किया है? पंकज त्रिपाठी को। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? एक दिसंबर 2022 को भारत ने किन अंतरराष्ट्रीय संस्थाओं की अध्यक्षता ग्रहण की है? तो किन की अध्यक्षता ग्रहण की है? जी ट्वेंटी की, एस सी ओ और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता भारत ने ग्रहण की है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? वे तीन भारतीय हवाई अड्डे जहां पर एक दिसंबर 2022 से घरेलू यात्रियों के लिए फेशियल रिकॉग्निशन तकनीक एफ आर टी आधारित नई प्रणाली लागू की गई है। तो कहाँ की गई है? वे हवाई अड्डे कौन से हैं? तो वह हवाई अड्डे हैं दिल्ली, वाराणसी और बंगलुरु। इन तीन आ, तीन हवाई अड्डों पर फेशियल रिकॉग्निशन तकनीक आधारित प्रणाली लागू की गई है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? इस तकनीक में यात्री की पहचान उनके चेहरे से होगी और वे डिजी यात्रा मोबाइल ऐप के द्वारा हवाई अड्डे में पेपरलेस प्रवेश कर सकेंगे। मतलब उनकी पहचान उनके चेहरे से होगी। नेक्स्ट फैक्ट है, किस भारतीय राज्य ने दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थता पशु टीकाकरण सेवा, आप देख रहे हैं ना कि यह दुनिया की पहली बात कर रहे हैं, किस भारतीय राज्य ने दुनिया की पहली ड्रोन मध्यस्थता पशु टीकाकरण सेवा शुरू की है? तो किस राज्य ने की है? यह की है अरुणाचल प्रदेश ने। किसने? अरुणाचल प्रदेश ने। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? नवंबर 2022 में भारतीय नौसेना द्वारा कौन सा सर्वेक्षण पोत लॉन्च किया गया है? तो यह पोत का नाम क्या है? इच्छक पोत। कौन सा है? इच्छक पोत।
नेक्स्ट फैक्ट है हमारा, राजस्थान की जीआई टैग प्राप्त वह वस्तु जिसका शीघ्र ही आईपीओ लॉन्च किया जाएगा। तो किसका किया जाएगा? यह जयपुरी घेवर है, उसका किया जाना है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? वह हवाई अड्डा जिसे दिसंबर 2022 में airport counselling international ACIC airport customer experience मान्यता का प्रमाण पत्र प्राप्त हुआ है। तो किसे हुआ है? यह हुआ है मंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। किसे? मंगलुरु इंटरनेशनल एयरपोर्ट को हुआ है प्राप्त। नेक्स्ट फैक्ट है हमारा, लैंगिक भेदभाव के विरुद्ध समुदाय आधारित किस राष्ट्रव्यापी अभियान की शुरुआत केंद्रीय ग्रामीण मंत्रालय ने 25 नवंबर 2022 को की? तो किस आ, किस राष्ट्रव्यापी अभियान की शुरुआत की है? तो वह की है नई चेतना पहल बदलाव की। किस, क्या है? नई चेतना पहल बदलाव की। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? हाल ही में वायु एक महत्वपूर्ण जीवन शक्ति सुमंगलम पंच महाभूत सम्मेलन। क्या है? वायु एक महत्वपूर्ण जीवन शक्ति सुमंगलम पंच महाभूत सम्मेलन श्रृंखला का आयोजन किस राज्य में किया गया है? तो किस राज्य में किया गया है? यह किया गया है ओडिशा, ओडिशा के भुवनेश्वर में। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? नवंबर 2022 में भारत के किस पड़ोसी देश में हुए आम चुनाव में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार को राजीव कुमार को अंतरराष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में आमंत्रित किया गया है? तो किस पड़ोसी देश में किया गया है राजीव कुमार को अंतरराष्ट्रीय पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त? तो यह किया गया है नेपाल, नेपाल के द्वारा आमंत्रित किया गया है जो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार हैं। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? 19 नवंबर 2022 को भारतीय वायुसेना का वार्षिक एयर शो एयर फेस्ट 2022 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो कहाँ पर किया गया आयोजित? यह किया गया नागपुर में। कहाँ पर? नागपुर में। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? नेक्स्ट फैक्ट है हमारा, नवंबर 2022 में किस देश ने भारत के साथ यंग प्रोफेशनल स्कीम शुरू करने की घोषणा की है? तो किस देश के साथ की है? किस देश ने की है? तो यह की है ब्रिटेन ने। ब्रिटेन ने भारत के साथ यंग प्रोफेशनल्स स्कीम शुरू करने की घोषणा की है। नेक्स्ट फैक्ट क्या है हमारा? भारत और किस देश के बीच अक्टूबर 2022 में व्हाइट शिपिंग इंफॉर्मेशन एक्सचेंज समझौता संपन्न हुआ? तो किस देश के साथ हुआ? यह हुआ न्यूजीलैंड के साथ। किसके साथ? न्यूजीलैंड के साथ।
तो दोस्तों यह रहा हमारा आज का सेशन। आशा करते हैं कि आपको यह सेशन पसंद आया होगा। यदि आप CURRENT AFFAIRS कंटिन्यू करना चाहते हैं तो हमारी सीरीज चल रही है, आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं सेशन। तो थैंक यू।